हेलो गाइस मैं हूँ नबनीत और मैं आज लेकर आया हूँ आपको पानीपत के एक प्राचीन मंदर जिसका नाम है देवी मंदर ये मराठो के टाइम पर बनवाया गया था और ये देखने में बहुत संदर मंदर है तो चलिए फिर देखते हैं तो अब हम चलते हैं मंदर के अंदर तो देखेंगे कि अंदर से मंदर कैसा दिखाई देता है तो बने रहे हैं मंदर देखने में बहुत ही संदर है इस मंदर का निर्माड 18 सतावदी में जब मराठा योद्धा अपनी सेना लेकर यहां आये थे तब किया गया था यह हर्याना के सहर पानीपत का प्रिशिद्ध मंदर है यहां पर लोग इस मंदर को देखने के लिए बहुत दूर दूर से आते हैं यह है मंदर का मैं देवी मंदर जिसमें माता रानी की 250 साल पुरानी दूरती रखे होई है यह पर पुजारी जी बैठे हुए हैं यही परसाद चड़ाते हैं यहां पर माता रानी के ऊपर ज्यादा रोशनी के विज़े से मैं आपको दिखा नहीं पा रहा हूं मंदर को आप अच्छी तरह से देख सकते हैं कि इतना सुन्दर है और हम चलते हैं बाहर की तरफ बाहर से मंदर कुछ इस तरह का दिखाई देता है इस मंदर में फिर कृष्ण जी हैं और माता रादा जी हैं आप इस मंदर को भी अच्छी तरह से देख सकते हैं कितना संदर बना हुए है कितना अंदर से अच्छा लग रहा है आप मैं हर तरीकी से दिखाने की कोसिस कर रहा हूं चलिए अब मैं आपको आवे दिखाने है यहां पर हमारे अनुमान जी हैं राम राम जी दिखा हुआ है जी खबाने हैं पर हमारे अनुमाने हाल रामोची खबती है만 आपको वाद रेहा है कितना समी मैं के कोर से जीश भामोचस को आपकोजगे अनुमान अनुमान जीहों जीशान restaur कितना है राम omवे। जग जर वार, झीज़ना हो जाया हो फजय हो जाए भॉड़ा वोग टाइब रखरीग कईजी दूलागाई का वार, प्यूलाई ररी वार, प्यूलाई भॉड़ाई थाएब बाया वार, पॉड़ाई लेया हो झाह हो जाएब सुटा है। कि यह मंदिर है सिभ जी का जहां पर सिवलिंग है और मैं आपको दिखाना चाहूँ हो कि इस तरह का दिखाई देता है कि इस तरह से दिखाई देता है देखने में बहुत ज्यादा सुन्दर है और मैं अब आपको लेकर चलता हूँ बहार की दरफ बहार से यह मंदिर इस तरह का दिखाई देता है कि अपको अब करेंदाई देता है और मैं आपको अपको अपको बहाँ अब मैं थोड़ी देर के बाद मैं आपको वह पार्ग दिखाऊंगा जहां पर सभी लोग बैठते हैं चलो आज पार्क में आ गए हैं यहाँ पर कुछ लोग बैठे हुए हैं आज भीड कम है तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा है यहाँ पर फोर गुल भी बहुत कम हो रहा है यहाँ पर पेल पोदे बहुत अच्छे तरह से लगाए हुए हैं यहाँ पर देखने में बहुत अ अच्छा लगता है, महोट ज्यादा सांत माहूल रहता है, और साफ सफाई का पूरा ध्यान वक्का गया है, मैं आज पाऊँ पार्क के दूसरे साइड पर, आप देख सकते हैं पार्क इतना बड़ा है, ये कुछ दिन पहले तालाब हुआ करता था, और इसको पार्क में बदल दिया गया है, यहाँ पर लोग कुछ लोग सोय हुए हैं, और कुछ लोग आनम्द ले रहे हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं, कितने अच्छा लग रहा हैं हमाँ आ चुके हैं पारक के सबसे लाश्ट में कितने अच्छा चुके हैं आ फुके भाइब कितने अच्छा नहगा हैं कितने बाइब तर पने कमें अच्छा चुके हैं झाल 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 अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना अगर आप इस चैनल पर नई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दिये वो बैल आइकन को दवाना ना भूलें जिससे कि आपको इसे रेलेटिव और अच्छी ची वीडियो मिलती रहेंगी तेंक य।